हेलो फ्यूचर डॉक्टर्स, आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे NEET 2021 counselling date, क्योंकि जिन बच्चों ने NEET 2021 में अच्छा स्कोर किया है और एक्सपेक्टेड कट ऑफ से वो अबोव है, तो उनके माइंड में हमेशा यही चल रहा है कि सर हमारी काउंसलिंग कब स्टार्ट होगी। वो हमेशा MCC की वेबसाइट पे जाते हैं और देखते हैं कि फिर वहाँ लिखा मिलता है अवेलेबल सून। तो बच्चे इससे थोड़ा सा फ्रस्ट्रेटेड हो रहे हैं। और दूसरा क्या है कि जैसे गुजरात और पुडुचेरी ने अपने स्टेट कोटा के लिए registration स्टार्ट कर दिए हैं, तो बच्चों को ये लग रहा है कि स्टेट ने तो पहले से ही स्टार्ट कर दिया और हमने, हमारा तो MCC ने काउंसलिंग, अब MCC ने तो काउंसलिंग स्टार्ट ही नहीं किया। एक रीजन तो ये हो गया। दूसरा क्या है, जैसे 2020 की मैं बात करूं, 2020 में 13 सितंबर को एग्जाम हुआ, 16 अक्टूबर को result आया और फिर 28 अक्टूबर से MCC ने फर्स्ट राउंड के लिए registration स्टार्ट कर दिया था। तो यहाँ पे यदि हम गैप देखें तो अराउंड 12 डेज का गैप है। ऐसा ही फिर 2021 में क्या हुआ, यहाँ पे देखिए 12 सितंबर को एग्जाम हुआ, फिर result कब आया, 2 नवंबर को, और फिर काउंसलिंग आज कौन सी डेट है, 19 नवंबर मान लो। तो इस डेट में क्या हो गया, अराउंड 17 डेज का गैप तो ऑलरेडी यहाँ पे आ, आ चुका है। यहाँ देखो 12 डेज का ही गैप था। उसके अलावा यहाँ जो ये गैप है इसमें भी अराउंड यहाँ से ज़्यादा ही गैप है। तो आप ये देखो कि जो हमारा result भी ऑलरेडी इतना डिले किया गया, फिर हमारी काउंसलिंग भी इतनी डिले करी गई है, तो बच्चे थोड़ा सा मतलब इम्पेशेंस तो हो ही रहे हैं। और साथ में कंटिन्यूसली, क्योंकि एक प्रोसेस होता है कि भाई एग्ज़ाम देंगे, फिर result आएगा, फिर हम काउंसलिंग में पार्टिसिपेशन होगा, फिर एडमिशन का अलॉटमेंट लेटर मिलेगा और फिर हम कॉलेज में जाके अपनी फर्स्ट वीक फेसबुक पर डालेंगे। तो वो कंटिन्यूसली क्या हो रही है, MCC इसको डिले करते जा रहा है। तो इससे बच्चे क्या हो रहे हैं, फ्रस्ट्रेट हो रहे हैं। अब काउंसलिंग का डेट क्या हो सकता है, registration कब से स्टार्ट हो सकता है, वो तो मैं एग्जैक्ट तो नहीं बोल सकता, बट ये है कि 25 नवंबर से पहले आपकी काउंसलिंग किसी भी हालात में स्टार्ट होनी चाहिए। और ये डिले करने का रीज़न क्या है उसके बारे में कुछ बोला नहीं जा सकता, क्योंकि ऐसा तो कुछ दिख नहीं रहा है कि ये एक पर्टिकुलर रीज़न इसका हो सकता है। तो I hope इस वीक में ये स्टार्ट कर देंगे। और नॉर्मली जैसे वीकेंड पर पब्लिश किए जाते हैं नोटिफिकेशन, तो हो सकता है इस सैटरडे संडे को भी वो कर सकते हैं, मतलब 20 या 21 को हो सकता है registration को ओपन कर दे। तो हमें वेट करना पड़ेगा इसके लिए तो। लेकिन आप जो फर्स्ट एड हो रहे हो ना, उसमें फर्स्ट एड होने की नीड नहीं है। आप इस टाइम को यूटिलाइज करो, क्योंकि ये ऐसा टाइम मिला है ना, इसमें ना तो आपके सामने कोई टारगेट है, ना ही आपके ऊपर कोई स्ट्रेस है, ना प्रेशर है कि ये करना ही है। ये बिल्कुल फ्री टाइम है। अब इस फ्री टाइम को यूटिलाइज करने के हमारे पास बहुत सारे ऑप्शन है। जैसे सबसे पहले यदि मेरे से पूछोगे तो मैं बोलूँगा कि आप अपनी कॉलेज प्रेफरेंस को डिसाइड करो, क्योंकि बहुत से बच्चे अच्छा स्कोर करने के बाद भी अच्छे कॉलेज में नहीं जा पाते। क्यों? क्योंकि उनकी जो कॉलेज प्रेफरेंस या कॉलेज प्रायोरिटी है ना, वो डिसाइड नहीं होती। अब ये डिसाइड कैसे करना है, आपकी रैंक जो भी है, मान लीजिए आपकी 8000 रैंक है। अब 8000 रैंक पे ये देखो लास्ट ईयर में कौन कौन से कॉलेज अलॉट हुआ था। हो सकता है महाराष्ट्र में अलॉट हुआ हो, वेस्ट बंगाल में हुआ हो, गुजरात में हो गया हो, या राजस्थान में हुआ हो। तो पहला रिसर्च ये करो कि मेरे लिए कौन सा स्टेट सबसे बेटर है।
दूसरा क्या करना है कि हमें ये देखना है कि मुझे स्टेट कोटा में काउंसलिंग में अच्छा मिलेगा या ऑल इंडिया कोटा से मिलेगा, ये डिसाइड कर लो। इसके मेथड्स हैं, पिछले साल की कट ऑफ देख लो, कुछ कुछ वीडियोस मैं भी डाल रहा हूँ, उन वीडियोस को भी देख सकते हो। फिर मान लीजिए आपकी रैंक अंडर थाउजेंड है, कौन से ऐसे टॉप फिफ्टीन कॉलेज है जिसका एक वीडियो मैंने बताया था कि ये टॉप टेन कॉलेज हो सकते हैं, उसमें ये भी बताया था कि ये नॉर्थ इंडिया के लिए ये बेस्ट है, साउथ इंडिया के लिए ये बेस्ट है। तो आप इन पर रिसर्च करो कि हाँ यार M A M C medical college है जो दिल्ली में, ये ज़्यादा बेटर है या फिर मेरे लिए वी एम सी सी बेटर रहेगा, या फिर मैं अपने होम स्टेट में सेठ जी एस मुंबई में ले लूँ। ये आप डिसाइड करके रखो कि ताकि गलती ना हो, क्योंकि ये कॉलेज एक बार अलॉट हो गया ना और फिर वहाँ पे फ्रस्ट्रेशन आने लगा, यार मैंने इतना अच्छा स्कोर किया उसके बाद भी अच्छा कॉलेज नहीं मिला, फिर से नीट एग्जाम देना पड़ गया और फिर से ये सारी प्रोसेस के थ्रू जाना पड़ गया, तो और ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन आएगा। तो ये जो टाइम मिला ना, एक्स्ट्रा टाइम मिल रहा है, इसको क्या करो, इस रिसर्च में यूटिलाइज करो, कुछ वीडियोज़ देख लो। और वीडियोज़ से भी बेटर मैं ये कहूँगा कि जिस भी कॉलेज के बारे में देखना ना, मान लीजिए आपको बीजे मेडिकल कॉलेज अहमदाबाद के बारे में देखना है, तो आप लिखो बीजे मेडिकल कॉलेज अहमदाबाद और उसके आगे लिखो रिव्यू और उसके आगे लिखो कोरा, और जो भी आपके आगे सर्च आए ना गूगल सर्च, उसको ओपन करो और पढ़ो, क्योंकि कोरा पे जो बच्चा बीजे मेडिकल कॉलेज अहमदाबाद में पढ़ रहा है ना, उसके ऑनेस्ट रिव्यू होंगे, वो बताएगा यहाँ पे ये एडवांटेज है, ये डिसएडवांटेज है, या फिर यहाँ पे इस चीज़ की कमी है, यहाँ पर ये प्रॉब्लम, ये मतलब प्रॉब्लम है। फिर उससे आपको एग्जैक्ट आइडिया आ जाएगा कि मुझे यहाँ जाना चाहिए, यहाँ जाना चाहिए या फिर यहाँ जाना चाहिए। ये बेनिफिट है। यदि आप अच्छे से रिसर्च करके जाओगे तो आपको एक अच्छा कॉलेज मिलेगा। बहुत बार बहुत अच्छी रैंक ना लाने के बाद भी बच्चे अच्छे कॉलेज में जा पाते हैं, क्योंकि वो इस पर काम करते हैं, कॉलेज प्रेफरेंस पर। ठीक है, ये हो गया all India quota, state quota में कौन सा जाना है। फिर ये एक ये डाउट आ सकता है कि सर मैं एम्स में एडमिशन लूँ या फिर ये जो कॉलेज है other college all India quota वाले कॉलेज या डीम्ड यूनिवर्सिटी पे प्राइवेट कहाँ जाऊँ मैं। तो इन पे भी रिसर्च करो कि एम्स में जाने के क्या बेनिफिट है, यहाँ जाने के क्या बेनिफिट है, यहाँ जाने के क्या बेनिफिट है, और नहीं समझ आए तो कोरा लिख दिया करो आगे। इसके जो भी रिसर्च, जो भी सर्च आएगी वो एक ऑनेस्ट रिव्यू होगा, जो बच्चे जहाँ पे पढ़ रहे होंगे, जो कंपैरिजन होगा उनके लिखे होंगे। तो इस टाइप से एक तो ये रिसर्च कर सकते हो। बाकी फ्री टाइम में और क्या कर सकते हो, कोई अच्छी नॉवल पढ़ सकते हो। कहीं पे यदि आपके घर के आसपास कोई मेडिकल कॉलेज है, एम एम सी मान लीजिए आप दिल्ली में रहते हैं, इनको विजिट कर लो सारे कॉलेज को, कैंपस को। फिर ये भी नहीं करना, कोई और बुक है वो पढ़ लो, आप पोइट्री करते हो पोइट्री लिख लो, किसी को लगता है कोई गिटार सीखना गिटार सीख लो, क्योंकि कॉलेज में जाके गाना वाना बजाना है वो कर लेना। ठीक है, अपने पास बहुत कुछ करने को हॉबीज आपकी, कोई मान लीजिए क्रिकेट खेलते हो क्रिकेट खेल लो। तो इस फ्री टाइम को अच्छे से यूटिलाइज करो, ना कि इम्पेशेंस हो जाओ, फ्रस्ट्रेट हो जाओ कि सर हमारी काउंसलिंग का डेट नहीं आ रहा। तो बेटर यही होगा कि पेशेंस रखो, क्योंकि result आ चुका है, एक्सपेक्टेड कट ऑफ पता चल चुकी है, उसी के अराउंड रहने वाली है। और जैसे एक्सपेक्टेड कट ऑफ की वीडियो, बीडीएस की video, top seven AIIMS college, top ten medical college of India, twenty best medical college of India, ये सारी वीडियो के लिंक है ना मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप उन वीडियोज़ को भी देख लो, उससे आपको हेल्प मिल जाएगी कॉलेज प्रेफरेंस सेट करने में, कॉलेज प्रायोरिटी में कट ऑफ क्या जा सकती है वो पता चल जाएगा।
दिल्ली के कौन से बेस्ट कॉलेज हैं, गुजरात के कौन से बेस्ट कॉलेज है, वो भी आप देख सकते हो, ठीक है। और गुजरात स्टेट की काउंसलिंग स्टार्ट हो चुकी है, तो एक वीडियो में पूरी डिटेल में डाल चुका हूँ कि गुजरात की जो काउंसलिंग है उसमें क्या क्या डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड है, क्या उनकी registration प्रोसेस है, वो आप देख सकते हो। और कोई कमेंट्स है तो आप, कोई डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। और वीडियो अच्छा लगता है तो शेयर किया करो। Thank you very much.